चलो students मैं आपको दिखा देता हूँ आज multiplication trick जब आपको एक number को दूसरे number से multiply करना होगा और उनके units place का sum 10 होगा तो उस time हम multiplication कैसे करेंगे यह जेखें यहाँ पे 7 plus 3 that's equal to 10 4 plus 6 that's equal to 10 आप देखें करना क्या है आपको इन दोनों को आपस में multiply करना है 7 into 3 that's equal to 21 और यहाँ पे 6 को 8 add करना है तो यह बन जाएगा 7 what is 6 into 7 that is 42 ऐसे आपको यहाँ पे करना है 6 4 और 24 तो यहाँ पे plus 1 करके बन जाएगा 8 तो 7 8 और 56 ऐसे आपको यहाँ पे करना है 8 2 और 16 और यहाँ पे plus 1 तो यह बन जाएगा 4 3 4 और 12 तो यहाँ पे आजाएगा 7 3 और 21 तो यह 9 और 10 बन 24 तो यह 6 बन जाएगा 56 30 तो यहां पर 55 25 तो यह 5 बन जाएगा 45 20 और यहां पर 55 25 यह 6 बन जाएगा 56 30 और यह आप खुद ट्राइकर